Guys welcome to JKSSB online tutorial. मैं हूं सतीश और आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे फीमेल सुपरवाइजर एग्जाम के लिए लेक्चर नंबर टू। ऑलराइट, लेक्चर नंबर वन में हमने सोसाइटी कंटिन्यू करा, सोसाइटी में हमने बात करी डेफिनेशंस एंड मीनिंग की, और आज लेक्चर नंबर टू में हम सोसाइटी के characteristics और प्लस Types of Society के बारे में पढ़ेंगे। क्लियर है? ऑलराइट, जिस तरह से पहले लेक्चर में आपको सभी चीजें क्लियर समझ आई, उसी तरह से बिलीव मी लेक्चर नंबर टू भी बहुत खूबसूरत रहने वाला है। ठीक है, तो जितने भी कैंडिडेट जितने भी कैंडिडेट मेरे से पढ़ रहे हैं, हमारे super social welfare supervisor exam में एनरोल है, मैं उनको एक चीज दावे के साथ कह सकता हूं कि मैं जो भी चीजें पढ़ा रहा हूं बस आपको वही पढ़ना है, उसी के हैंड रिटन नोट्स बनाने हैं, उसके बाहर आपको कुछ भी नहीं पढ़ना, क्योंकि उसके बाहर आपको कुछ भी नहीं आएगा। ओके, और जितने भी कैंडिडेट हमारे social welfare female supervisor course में एनरोल हैं, उन सभी कैंडिडेट्स को मैं हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन की गारंटी देता हूं, क्योंकि मैं जो कंटेंट आपको प्रोवाइड कर रहा हूं ये सारा कंटेंट आपको आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा, और मैं जो भी चीजें आपके साथ शेयर करूंगा वो सारी की सारी चीजें एज पर लेटेस्ट सिलेबस होगी। ओके, तो अगर आपने ज्वाइन करा है तो बहुत बढ़िया, अगर नहीं करा तो आप ज्वाइन करने के लिए मुझे मैसेज कर सकते हैं मेरे व्हाट्सअप नंबर seven double zero six double three two seven two four पे, और आपको मैसेज में हेलो हाय नहीं लिखना, आपको डायरेक्ट लिखना है सुपरवाइजर कोर्स। क्या लिखना है? सुपरवाइजर कोर्स, तो आपको ज्वाइनिंग लिंक मिल जाएगा। ऑलराइट, मैं अगेन कह रहा हूं कि मैं जो आपको पढ़ा रहा हूं बस आपको यही पढ़ना है, आपको बाहर कुछ भी नहीं करना, ना आपको बुक लेने की जरूरत है, ना आपको कहीं और से कुछ पढ़ने की जरूरत है, क्योंकि एग्जाम को क्रैक करने का जो मेन प्रोसेस है वो प्रोसेस है concise material, concise material plus revision plus revision and practice. और ये तीनों चीजें हम लोग अपने कोर्स में आपको प्रोवाइड करेंगे, ये तीनों चीजें हम अपने कोर्स में प्रोवाइड करेंगे सो that कि आपका सिलेक्शन हो जाए। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज जो मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी है वो ये कि एग्जाम में सिलेक्शन के लिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट दो चीजें जो आपको ध्यान में रखनी है। पहली चीज पेशेंस, पहली चीज पेशेंस, और दूसरी जो चीज है वो है हैंड रिटन नोट्स। ये दोनों चीजें आपस में बहुत ज्यादा इंटर रिलेटेड है। ठीक है, सुनिए, एक मिनट लूंगा लेकिन आपके काम की बात है। देखो, चाहे कैंडिडेट फ्रेशर हो चाहे कैंडिडेट पुराना हो, दोनों को लगता है हमारे पास वक्त नहीं है। दोनों को ऐसा लगता है कि एग्जाम बस दो दिन के बाद होने वाला है, मैं मुझे आज ही सब कुछ करना है। मतलब पेशेंस नाम की किसी में कोई भी चीज नहीं है। दोनों को लगता है मेरे पास वक्त नहीं है, लेकिन आपको एक चीज मैं बता दूं, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपके पास बहुत अच्छे से टाइम है, आप आराम से करोगे। ठीक है, अब जब इंसान को लगता है ना मेरे पास वक्त नहीं है, तो वो उसको अगर बोलो ना कि हैंड रिटन नोट्स बना, उसको लगता है कि सर टाइम वेस्ट होगा मेरा, स्टूडेंट को लगता है कि अगर मैं हैंड रिटन नोट्स बनाऊंगा ना तो एक नोट्स बनाने में मुझे दो घंटे लगेंगे, वहीं पे अगर मुझे पीडीएफ मिल गई ना तो मैं आधे घंटे में काम खत्म कर दूंगा, और जो रेस्ट मेरे पास डेढ़ घंटा बचेगा ना, उस डेढ़ घंटे में मैं और चीजें ऐड ऑन करके पढ़ सकता हूँ। भाई ये सबसे वाहियात तरीका है कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपेयर करने का। मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं, अगर आपने इस चीज इस तरह से काम करा ना, ये पीडीएफ को कलेक्ट करने का, पूरी जिंदगी में पीडीएफ कलेक्ट करते रह जाओगे। मैं थोड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड हूँ, मुंह पे बात बोलने वाला हूँ, लेकिन सच बोलता हूँ, ठीक है। मैं अगेन बोल रहा हूँ कि अगर आप लोगों ने पीडीएफ को बनाना शुरू कर दिया, पीडीएफ को आ, कलेक्ट करना शुरू कर दिया, पीडीएफ से पढ़ना शुरू कर दिया, एग्जाम पास करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। चार पांच साल लग जाएंगे, मैं पहले बता रहा हूँ, क्योंकि एग्जाम क्रैक करने के लिए आप इंफॉर्मेशन जो है वो आपके माइंड में होनी चाहिए, और माइंड में इंफॉर्मेशन तभी होती है जब आप किसी भी चीज़ को हाथों से लिखते हो, और हाथों से लिखी हुई चीज़ों को रिवाइज करने में बहुत कम टाइम लगता है। हम लोगों को अपनी जर्नी को आसान बनाना है लास्ट मोमेंट पे, ना कि लास्ट मोमेंट पे हम पहाड़ बना दे। जो लोग पीडीएफ से पढ़ते हैं, जो लोग पीडीएफ से प्रिंट आउट निकाल के पढ़ते हैं, उनको पहले तो बहुत इजी लगता है, लेकिन जब एग्जाम आता है भैया, एग्जाम टाइम पे एक बहुत बड़ा पहाड़ बन गया होता है उनके सामने, और जिस पहाड़ को रिवाइज करना नामुमकिन हो जाता है। इसीलिए हम लोग अपने सुपरवाइजर कोर्स में आपको बिल्कुल कंसाइज मटेरियल पे फोकस करवाएंगे। मेरा मेन मकसद होगा आप लोगों के कंसेप्ट को क्लियर करना, ताकि कहीं से भी क्वेश्चन आए, लैंग्वेज कैसी भी हो, आप उसे सॉल्व कर सको। क्लियर है? और दूसरी चीज ये कि हम लोग अपने सुपरवाइजर कोर्स में एमसीक्यूज प्रैक्टिस और साथ साथ में मॉक टेस्ट, ताकि दोनों आपका रिवीजन प्लस प्रैक्टिस भी साथ साथ होता चला जाए। तो ये तीनों चीजें हम लोग प्रोवाइड करेंगे अपने कोर्स में। अगर आपने ज्वाइन करा है तो आप बहुत लकी हैं, अगर आपने ज्वाइन नहीं करा तो आप अभी ज्वाइन कर सकते हैं seven double zero six double three two seven two four पे मैसेज करके, मैसेज में आपको लिखना सुपरवाइजर कोर्स, ठीक है। मैं अगेन आपको बोल रहा हूँ, आप हमारा कोर्स ज्वाइन कर लो, आपकी हेल्प हो जाएगी। अगर आपके पास पैसे नहीं है, अगर आप नहीं कर सकते तो आप लोग यूट्यूब पे हमारी फ्री वीडियोस देखो, ठीक है। कुछ टाइम के लिए हम फ्री डालेंगे यूट्यूब पे। और एक चीज और, पीडीएफ इकट्ठी मत करना प्लीज, जिंदगी बर्बाद हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब हम। और स्टार्ट करने से पहले हम थोड़ा सा पुराना जो फर्स्ट लेक्चर था उसको थोड़ा सा रिकैप करेंगे हम लोग। और फर्स्ट लेक्चर में मैंने बात करी थी सोसाइटी के बारे में, ठीक है। और सोसाइटी के बारे में अब हम थोड़ा ऊपर ऊपर से बात करेंगे, क्योंकि मैं ऑलरेडी बहुत अच्छे से आपको समझा चुका हूँ, ठीक है। अब हम बात करेंगे इसके मेन पॉइंट्स की जो आपको याद रखने हैं। तो सबसे पहला जो मेन पॉइंट है वो ये, देखो ये जो फर्स्ट लाइन है ये तो इंट्रोडक्शन लाइन है कि सोसाइटी जो है वो मोस्ट फंडामेंटल टर्म है सोशियोलॉजी में। क्यों है? क्योंकि sociology is the study of society, ठीक है। अब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज as per as per your exam, सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट that is कि जो सोसाइटी वर्ड है कहाँ से लिया गया है, कहाँ से डिराइव किया गया है।
ये वर्ड लिया गया है लेटिन वर्ड, जिसका लेटिन वर्ड क्या है वो सोशियस, जिसका मतलब है कंपेनियनशिप, ठीक है। पहली मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन जो आपको याद रखनी है सोसाइटी के बारे में। अच्छा, ये जो सोशियस वर्ड है, ठीक है, ये किसके ऊपर बेस्ड है? ये बेस्ड है सोशिएबिलिटी के ऊपर। सबसे पहले सोशियस का मीनिंग क्या है, दूसरा आपको पॉइंट याद रखना है, इसका मीनिंग है कंपेनियनशिप, ठीक है, दूसरा पॉइंट इंपॉर्टेंट। तीसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट वो ये कि ये जो कंपेनियनशिप है ये किस पे बेस्ड है, ये सोशिएबिलिटी के ऊपर बेस्ड है। अब सोशिएबिलिटी क्या होती है? सोशिएबिलिटी एक ऐसी एबिलिटी होती है जिसमें एक इंसान दूसरे इंसान की कंपनी को एंजॉय करता है, ठीक है, दूसरे इंसान की कंपनी को एंजॉय करता है, और यही मेन ट्रू एसेंस है सोसाइटी का, क्योंकि अगर हम किसी की कंपनी को एंजॉय नहीं करेंगे हम ग्रुप में रह ही नहीं सकते। ओके, दैट्स वाई ये तीन चीजें यहाँ से आपने पढ़ ली मेन। ओके, नेक्स्ट जो पॉइंट आपको याद रखना है वो ये कि man is a social animal. अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए ये किसने बोला, ये किसने बोला, अरिस्टोटल ने बोला। मैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा हूँ और रिवाइज करवा रहा हूँ आपका पुराना वाला, सो that कि आपको फर्स्ट लेक्चर भी क्लियर हो जाए। तो उसके बाद क्या है कि इंसान को सोसाइटी चाहिए भाई, ग्रुप ऑफ पीपल चाहिए, ताकि वो अच्छे से जी सके, अच्छे से काम कर सके, अच्छे से अपनी लाइफ को एंजॉय कर सके। ओके, वहीं पे आप नेक्स्ट बात करें तो सोसाइटी जो है वो ग्रुप ऑफ पीपल को डिस्क्राइब किया जाता है जो लोग कॉमन कल्चर, टेरिटरी या इंटरेक्शन को शेयर करते हैं, ठीक है, क्लियर है। अब इन्होंने ऐसा क्यों लिखा है? क्योंकि इन्होंने साफ तौर पे लिखा है कि सोसाइटी सिर्फ कलेक्शन ऑफ इंडिविजुअल्स को नहीं बोला जाता। जैसे फॉर एग्जांपल कहीं पे कोई गैदरिंग हो गई, ठीक है, या किसी स्टेट में कुछ लोग बहुत इकट्ठा हो गए पिकनिक मनाने के लिए, तो हम उसको ग्रुप थोड़ी बोलेंगे, हम उसको सोसाइटी या उस तरह से सोसाइटी थोड़ी बोलेंगे। क्यों? क्योंकि वो अपने अपने काम के लिए आए हैं। सोसाइटी हम तभी बोलेंगे जब उनके अंदर कुछ कॉमन रिलेशनशिप होगा, ठीक है, कॉम्प्लेक्स सिस्टम ऑफ रिलेशनशिप होगा, कुछ नॉर्म्स होंगे आपस में, कुछ इंस्टीट्यूशंस वो शेयर करेंगे, सो that कि उनके बिहेवियर या एक्सपीरियंस मतलब एक जैसे हो, सिंपल सी बात है, ठीक है। जो बात समझ आई मेरी क्या बोल रहा हूँ मैं, अगेन रिपीट करता हूँ। इन्होंने कहा है कि सोसाइटी जो है वो ग्रुप ऑफ पीपल को बोला जाता है, लेकिन उन ग्रुप ऑफ पीपल को बोला जाता है जो लोग कॉमन कल्चर, कॉमन कल्चर मतलब रीति रिवाज जो भी हम लोग करते हैं भाई, ठीक है, कॉमन टेरिटरी मतलब कोई एक जगह लगा लो, और उसके बाद इंटरेक्शन मतलब बातचीत, जिनका लिहाजा बातचीत बोली एक जैसी हो, तो उन लोगों को बोला जाता है, ना कि कहीं पे अगर गैदरिंग होगी तो उन लोगों को हम लोग ग्रुप सोसाइटी नहीं बोलते, क्योंकि उनके अंदर कोई स्पेशल कोई नॉर्म्स या कोई कॉमन रिलेशनशिप नहीं है, ठीक है, समझ आई? बस यही है, आपको समझ आ गया होगा सोसाइटी क्या है। फिर हमने बात करी थी डेफिनेशंस के बारे में, तो ये Definition जिस तरह से लिखी हुई है एज इट इज आपको वैसी ही करनी है। ओके, इसमें आप लोग चेंजेस नहीं कर, कर सकते क्योंकि सोशल साइंटिस्ट ने इन्हें जिस भाषा में बोला है उसी भाषा में बोल सकते हैं, और इसे मैं अपनी भाषा में एक्सप्लेन नहीं कर सकता। बस कॉमनली कॉमन कॉमन वे में आपको इतना समझा सकता हूँ कि हर एक बंदे ने वही मोटी मोटी बात बोली है कि जो सोसाइटी है वो एक कॉम्प्लेक्स पैटर्न है रिलेशनशिप का, ठीक है, और मतलब सोशल रिलेशनशिप रहता है इसमें, और ये हमेशा ये चेंज होता रहता है। यही चीज़ें हैं जो इन लोगों ने सोशल साइंटिस्ट ने बोला है। ओके, बाकी लेपियर ने भी वही बोला है कि जो सिर्फ ग्रुप ऑफ पीपल को हम नहीं बोल सकते जब तक उनके अंदर एक कॉमन रिलेशन ना हो।
ओके, तो ये लेक्चर वन में हमने ऑलरेडी कवर करा हुआ है और मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ भी आया होगा। अब आज हम, आज की इस लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं most important characteristics of society के बारे में, और डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। सोसाइटी वाले टॉपिक में से आपको एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब वो क्वेश्चन या तो आपको Meaning से डायरेक्ट पूछा जाएगा या Definition से पूछा जाएगा, या आपको characteristics दिए होंगे और बोलेंगे find which of the following is not the characteristics of society. मतलब चार ऑप्शंस होंगे, उसमें से एक ऑप्शन गलत होगा, कैरेक्टरिस्टिक नहीं होगा सोसाइटी का, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा। जब मैं आपको एमसीक्यूज करवाऊंगा तो आपको सारी चीजें क्लियर कर दूंगा, आपको टेंशन की जरूरत नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो मैं आपको एक चीज बताता हूँ कि मेरी लेक्चर का सबसे बेस्ट पार्ट ये है कि मैं अगर आपके साथ कुछ भी बोल रहा हूँ ना, हर एक बात मेरी मीनिंगफुल है, हर एक बात मेरी मीनिंगफुल है। ओके, तो चलिए characteristics में मैंने आपको बता दिया क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है। अब हम बात करते हैं, पढ़ते हैं characteristics के बारे में। तो सबसे पहला जो characteristics है that is कि society is abstract in nature. Abstract in nature, abstract किसको बोलते हैं? अब्स्ट्रैक्ट उसको चीज को बोलते हैं आ, जो जिस चीज को हम सिर्फ फील कर सकते हैं, ठीक है, मतलब देख नहीं सकते, टच नहीं कर सकते, उसको बोलते हैं, ठीक है। तो वही लिखा हुआ है कि it is not a tangible object, it's a non tangible object, ठीक है। टेंजिबल ऑब्जेक्ट्स वो होते हैं जिनको हम लोग छू सकते हैं, हाथ लगा सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आप लोगों का टीवी हो गया, आप लोगों का फ्रिज हो, कोई भी चीज होगी जिसे आप लोग छू सकते हैं उसको टेंजिबल बोलते हैं। लेकिन सोसाइटी जो है that is not a tangible, ठीक है, it is abstract in nature, मतलब हम इसे हम इसे ना ही देख सकते हैं ना ही इसे हम लोग टच कर सकते हैं, हम इसे सिर्फ मेंटेन कर सकते हैं किसके थ्रू? ह्यूमन इंटरेक्शन के थ्रू, ठीक है। बट ये फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं कि सोसाइटी जो है वो अब्स्ट्रैक्ट इन नेचर है, मतलब इसे हम लोग ना ही देख सकते हैं ना ही टच कर सकते हैं, लेकिन हम इस सोसाइटी को कंस्ट्रक्ट करते हैं, ठीक है, और मेंटेन करते हैं किसके थ्रू? ह्यूमन इंटरेक्शन के थ्रू, मतलब ह्यूमन रिलेशनशिप के through. Okay, that's why society is a web of social relationship. Alright, चलिए अब दूसरा जो हमारा characteristics है वो ये कि society is dynamic in nature. Dynamic क्या होता है? डायनामिक होता है चेंजिंग, ओके, मतलब जो चीज वक्त के साथ बदलती है उसको हम लोग डायनामिक बोलते हैं। और डायनामिक का ऑपोजिट क्या होता है? होता है स्टैटिक। स्टैटिक मतलब जो चीज कभी भी चेंज नहीं होती। ओके, कभी कभी आपको साइनोनिम भी पूछ लिया जाता है एग्जाम में, not in sociology but in English subject. Okay, तो वही बात करते हैं। डायनामिक मतलब कि ये कांस्टेंट चेंज होता रहता है, सोसाइटी जो है वो कांस्टेंट चेंज होता रहता है, ठीक है, and involving in response to various internal and external factors, मतलब बहुत सारे ऐसे इंटरनल या एक्सटर्नल फैक्टर की वजह से सोसाइटी में चेंजेस आती रहती है। वो एक्सटर्नल और इंटरनल जो फैक्टर्स हैं वो कौन-कौन से हैं? जैसे फॉर एग्जांपल पॉपुलेशन हो गया, एनवायरनमेंट की वजह से हो गया, टेक्नोलॉजी की वजह से हो गया, कल्चर की वजह से हो गया, या कन्फ्लिक्ट की वजह से हो गया।
मतलब ये वो सारे फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से सोसाइटी में टाइम टू टाइम चेंज आती रहती है। अब पॉपुलेशन के थ्रू कैसे होती है भाई, कभी पॉपुलेशन बढ़ गई, ठीक है, तो क्या हुआ, अकाल पड़ गया, होता ना कभी कभी चीज़ों की मतलब बीमारी आ गई। तो इसी तरह से एनवायरनमेंट की बात करें तो ग्लोबल वार्मिंग, कभी कुछ हो गया, मतलब ड्यू टू नेचर कुछ हो गया, इस वजह से सोसाइटी में ऊपर नीचे होता रहता है। ओके, तो इन शॉर्ट आपको, आपको एग्जाम में सिर्फ ये पूछा जाएगा कि सोसाइटी जो है that is dynamic nature और नॉट, तो आपको सिंपल आंसर देना है इट इज डायनामिक नेचर। और डायनामिक का मतलब आपको बता दिया कि सोसाइटी जो है वो वक्त के साथ बदलती रहती है अपने इंटरनल और एक्सटर्नल फैक्टर्स की वजह से। और वो फैक्टर्स कौन-कौन से हैं, वो दैट वो फैक्टर्स कौन से हैं, पॉपुलेशन हो गया, एनवायरनमेंट हो गया, टेक्नोलॉजी, कल्चर एंड कॉन्फ्लिक्ट्स वगैरह हो गए, ठीक है। नेक्स्ट जो characteristics है वो ये कि, अ, सोसाइटी जो है that is consist of people. यार जाहिर सी बात है बिना लोगों के कौन सी सोसाइटी होगी, लेकिन फिर भी कई बार ऐसी चीजें पूछ ली जाती हैं, इसी तरह से चीजें पूछी जाती हैं, बंदा कंफ्यूज हो जाता है कि यार ये क्या है, ठीक है। कभी-कभी देखो कंफ्यूजन हमेशा वहीं पे होती है, यहाँ पर आप लोग बहुत क्लियर हो। ओके, तो चलिए इसका Meaning क्या है, Meaning ये है कि group of individual composed, composed होता है, अ, बनना, ठीक है, मतलब चीजों को इकट्ठा करके उसको बोलते थे कंपोज्ड, कंपोज्ड ऑफ इंडिविजुअल्स जिनकी अपनी अपनी आइडेंटिटी है, अपनी पर्सनैलिटी है, अपने वैल्यूज हैं, अपने गोल्स हैं, ठीक है, but who also participate in collective activities and follow shared and shared rule and expectations. In short कहने का मतलब ये कि सोसाइटी जो है वो लोगों से बनी हुई है। इन्होंने कहा है कि ये उन लोगों का ग्रुप होता है, मतलब जो जितने भी इंडिविजुअल, देखो हर एक इंसान का, हर एक इंडिविजुअल का अपनी एक आइडेंटिटी है, अपनी एक पर्सनैलिटी है, अपनी उसकी वैल्यू है, अपने उसके गोल है। जैसे आप लोगों के, आप लोग इंडिविजुअल हो, एज अ इंडिविजुअल अगर हम आपकी बात करें फॉर एग्जांपल, चलो आपको फैमिली की बात करते हैं यार, आपको फैमिली में बताते हैं, फैमिली रिलेटिव्स की बात करते हैं। देखो आपके जो रिलेटिव्स हैं, हर एक बंदे की अपनी पर्सनालिटी है, हर एक बंदे के अपने गोल हैं, अपनी थिंकिंग है, अपनी आइडेंटिटी है, लेकिन फिर भी आप लोग साथ रहते हो। क्यों रहते हो? क्यों? क्योंकि आप लोग कुछ पर्टिकुलर रूल्स को फॉलो करते हैं, ठीक है, कुछ एक्सपेक्टेशंस होती हैं एक दूसरे के साथ। तो इन चीजों की वजह से हम लोग अपनी मतलब इतनी ज्यादा डिफरेंशिएशन होने के बावजूद भी हम एक दूसरे के साथ हैं। ओके, तो वही चीज है यहाँ पे लिखी हुई है कि people consist of people, society consist of people. Okay, इसका मेन Meaning क्या था कि कंसिस्ट ऑफ पीपल जिनके अपने अपने रूल्स, आइडेंटिटी, अपने अपने पर्सनालिटी हैं, लेकिन still they are connected because of some rules, activities and expectations, ठीक है, जो एक दूसरे के साथ वो शेयर करते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट जो characteristics है that is society is not only a group of person. देखो मैंने आपको पहले भी बोला कि it is not just a individual group. वही चीजें यहाँ पे लिखी है कि सोसाइटी जो है that is not a random या accidental aggregation of people. Aggregation का मतलब होता है कलेक्शन, ठीक है, एग्रीगेट होता है कलेक्ट करना, तो एग्रीगेशन का मतलब होता है कलेक्शन, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है कि सोसाइटी सिर्फ एक ग्रुप ऑफ पर्सन्स नहीं है, वही चीजें लिखी है कि मतलब कोई ग्रुप ऑफ पीपल जो रैंडम हो या एक्सीडेंटली इकट्ठा हो गया हो। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने पिकनिक की एग्जांपल दी, जैसे अभी ठंड आ रही है ना तो सारे के सारे लोग मनाली जाएँगे, जाएँगे वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के लोग होंगे। अब उन लोगों को हम लोग सोसाइटी कंसीडर नहीं कर सकते, ठीक है, हालाँकि वो ग्रुप ऑफ पीपल है वहाँ पे, लेकिन हम उनको उस स्टेट के वहाँ के लोगों उस तरह के ग्रुप्स ऑफ पीपल को कंसीडर नहीं कर सकते, क्योंकि but a purposeful and meaning association of people have some common interest and objectives या नीड्स। क्यों? क्योंकि उनका कोई कॉमन इंटरेस्ट नहीं है, that's why. तो इसीलिए हम ग्रुप ऑफ पीपल जिनका, ग्रुप ऑफ पीपल जिनके कुछ कॉमन इंटरेस्ट है, कुछ कॉमन ऑब्जेक्टिव्स हैं या कुछ कॉमन नीड्स हैं, ठीक है, उन्हीं ग्रुप ऑफ पीपल, उन्हीं एसोसिएशन ऑफ पीपल को हम लोग कहते हैं सोसाइटी। ओके, क्लियर है? चलिए बढ़िया। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, सॉरी नेक्स्ट जो टर्म है, नेक्स्ट टर्म में हम, सॉरी नेक्स्ट characteristics में हम बात करेंगे society is a complex system. Society is a complex system. अब इसका मीनिंग क्या है कि हाँ, जितने भी ग्रुप ऑफ पीपल है, ठीक है, उनमें बहुत सारे interrelated and inter dependent part होते हैं, जैसे सोशल ग्रुप हो गया, इंस्टीट्यूशंस हो गया, ऑर्गेनाइजेशंस हो गया, नेटवर्क हो गया। Okay, that perform different function and role for society as a whole. Okay, तो इन शॉर्ट कहने का मतलब ये कि आप लोग जैसे कोई भी, जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग हैं, ठीक है, तो हम लोगों के बहुत सारे ऐसे सोशल ग्रुप्स हैं, ठीक है। सोशल ग्रुप्स हम किसको बोलते हैं? सोशल हो गया सामाजिक, ठीक है, और ग्रुप हो गया आ, आपको पता है एसोसिएशन ऑफ पीपल, राइट। तो मतलब बहुत सारे ऐसे अलग-अलग समाज होते हैं। समाज के तौर पे फॉर एग्जांपल जैसे आ, मैं आप किसी पर्टिकुलर जात का या नाम नहीं लूँगा, ओके, तो सिर्फ इतना समझ लो कि बहुत सारे ऐसे पर्टिकुलर होते हैं समाज जिनके कुछ कॉमन इंस्टीट्यूशंस होते हैं। इंस्टीट्यूशन किसको बोलते हैं भाई? ये जो मैरिज वगैरह होती है ना, हम लोग पढ़ेंगे इसमें पूरा फुल फ्लेज इंस्टीट्यूशन के बारे में। तो मतलब अपने अपने तौर तरीके उन, होते हैं उनके इंस्टीट्यूशंस में, वहीं पे उनकी जो ऑर्गेनाइजेशन होती है, नेटवर्क होते हैं, तो इसके रिगार्डिंग वो फंक्शन जो है वो परफॉर्म करते हैं और अपना रोल जो है वो अदा करते हैं सोसाइटी के लिए एज अ होल। क्लियर है? तो इन शॉर्ट ये कॉम्प्लेक्स सिस्टम है, सोसाइटी जो है वो एक कॉम्प्लेक्स सिस्टम है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि सोसाइटी जो है वो इंटरडिपेंडेंस के ऊपर बेस्ड करती है। ऑब्वियसली देखो अगर सपोज करो मेरी नीड मैं खुद ही फील कर दूं तो फिर भाई मुझे आप लोगों की क्या जरूरत है ना, आप लोगों की नीड आप खुद ही फील कर दो तो आपको मेरी क्या जरूरत। तो इसीलिए सोसाइटी में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर रहता है वो ये कि ये सारे लोग एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंस होते हैं। वही चीज़ लिखी हुई है कि member of society depend on each other for their survival and wellbeing. मतलब हम लोग हमेशा एक दूसरे पे डिपेंड हैं अपने सर्वाइवल और अच्छे वेलबींग के लिए, और इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करते हैं, कोऑर्डिनेट करते हैं उनके एक्शंस और उनके एक्टिविटीज़ को लेके, सो that कि एक जो कॉमन गोल है उसको अचीव कर सके। क्लियर है? डन। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, नेक्स्ट जो चीज़ है, नेक्स्ट जो फीचर है, that is कि society involves cooperation and conflict. मतलब अब देखो सिंपल सी बात है यार, चार लोग अगर हैं उसमें से एक दो, अब ह्यूमन का सबसे बड़ा प्रॉब्लम पता है क्या है? प्रॉब्लम ये है कि अगर कोई दस लोग कोई बात बोल रहे हैं ना, उसमें तीन लोगों ने अपोज करना ही करना है, चाहे उनको पता हो या ना हो। उनको लगता है भाई ऐसा हो ही नहीं सकता, चाहे उनके पास कोई वैलिड रीजन ना हो। तो इसीलिए इन्होंने यहाँ लिखा है कि जो सोसाइटी है उसमें कॉपरेशन एंड कन्फ्लिक्ट दोनों के दोनों चीजें एग्जिस्ट करती हैं। मतलब the member of society work together to create and maintain social order. ठीक है, मतलब सोसाइटी में जो भी मेंबर्स होते हैं वो लोग एक साथ मिलके आ, काम करते हैं, ठीक है, वर्क टुगेदर, ताकि एक सोशल ऑर्डर को क्रिएट कर सके, मेंटेन कर सके, but also compete and struggle with each other for scarce resources, power and status. मतलब कई बार क्या होता है कि उन्हें compete या स्ट्रगल भी करना पड़ता है एक दूसरे के साथ, किसके लिए? पावर के लिए, स्केर्स रिसोर्सेज के लिए एंड स्टेटस के लिए। मतलब इन शॉर्ट जैसे सोसाइटी में लोग हैं यार, अब किसी को कुछ बड़ा मुकाम हासिल करना है तो फिर वो क्या करते हैं, ऑब्वियसली वो एक दूसरे के साथ compete भी करते हैं ताकि मेरा अच्छा इसमें स्कोर आ जाए या मेरी सिलेक्शन हो जाए, फॉर एग्जांपल जैसे आपके पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात करें, ठीक है। तो इसीलिए सोसाइटी में कॉपरेशन एंड कन्फ्लिक्ट दोनों टाइप से चला, चलता रहता है। अच्छा, इस एग्जांपल तौर पे मैं समझाता हूँ इस वाले फीचर को कि फॉर एग्जांपल जैसे आप और आपके कज़न है, ठीक है, तो आप लोग अपने कज़न का हर तरह से का साथ दोगे भाई, ठीक है, कॉर्पोरेशन करोगे, लेकिन जब बात कॉम्पिटिटिव एग्जाम की आएगी ना, आप ये बोलोगे मैं कुछ ऐसा कर लूं भाई जिसकी वजह से मेरा सिलेक्शन हो जाए, इसका थोड़ा अगर हो तो ठीक, नहीं हो तो चलो <laughs> समझ गए ना क्या बोल रहा हूँ मैं। इसी तरह से सोसाइटी में भी ग्रुप ऑफ पीपल जो हैं एक साथ मिलकर काम करते हैं ताकि कुछ एक कॉमन सोशल ऑर्डर को मेंटेन कर सके, उसको क्रिएट कर सके, लेकिन ऑन द अदर हैंड वो लोग स्ट्रगल भी कर रहे होते हैं ताकि उनके जो भी गोल्स हैं, जो भी आ, मतलब स्टेटस है उसको इम्प्रूव करने के लिए, ठीक है। चलिए अगली जो चीज जो हम डिस्कस करेंगे that is कि society is a mean of social control, ठीक है, is a mean of social control.
ओके, सो सोशल कंट्रोल का मतलब होता है सामाजिक नियंत्रण, ठीक है, सामाजिक नियंत्रण। अब जो कश्मीर वाले हैं, उनको बोल, उनको आ, सिर्फ यही बताऊंगा कि सोसाइटी में जो कंट्रोल होता है उसको बोला जाता है सोशल कंट्रोल, ठीक है। तो इसके मीनिंग क्या है कि it regulate and influence the behaviour of its member through formal and informal mechanism such as laws, norms, values, sanction and rewards. मतलब ये कि सोसाइटी जो है that's a mean of social control, मतलब एक वे है सोशल, अ, समाज को कंट्रोल करने का, ठीक है। किन किन चीज़ों के थ्रू, जैसे लॉज हो गए, ओके, कानून की चीज़ें होंगी, नॉर्म्स भी एक तरह के लॉज ही होते हैं, बट ये रिटर्न फॉर्म में नहीं होते, ये हम लोगों ने खुद बनाए होते हैं सोसाइटी में। नॉर्म्स हो गया, वैल्यूज हो गई, ये हम लोग खुद बनाते हैं, ठीक है। और, अ, ये सारे के सारे, उस साथ साथ में रिवॉर्ड्स, जैसे किसी ने कोई अच्छा काम करा उसको रिवॉर्ड, रिवॉर्ड दे दिया, और कुछ हमने रूल्स बनाए कि आपको यही फॉलो करना है, अगर नहीं करोगे तो मारे जाओगे या आपके साथ कुछ गलत होगा, ठीक है। तो इन शॉर्ट सोसाइटी जो है that is also mean, uh, of social control, alright. चलिए नेक्स्ट जो characteristics है that is कि सोसाइटी जो है that's a consist of culture. Obviously हमने बार बार बात करी कि group of people having, uh, share some common cultures, okay. तो वही हम यहाँ बात करने वाले हैं कि सोसाइटी जो है कंसिस्ट ऑफ कल्चर, जिसका मतलब है it has a set of, uh, symbols, belief, value, norms, practice जो शेयर किए जाते हैं और ल-, मतलब सिखाए जाते हैं एक मेंबर से दूसरे मेंबर को। जैसे हमारे बड़े बुजुर्ग हमको सिखाते हैं कि भाई ऐसे नहीं करना, ब-, झूठ नहीं बोलना, है ना। तो <laughs> अब ये चीज़ें ये नॉर्म्स वैल्यूज़ के अंदर आती हैं बेसिकली। अब अगर आप झूठ बोलते हो तो ऐसा थोड़ी है कि आपको सज़ा मिलती है, बट ये कुछ चीज़ें हमें सिखाई जाती हैं हमारे एल्डर्स द्वारा, और इसकी वजह से बेसिक क्या होता है कि एक मीनिंग और डायरेक्शन मिलती है हमारी लाइफ्स को, ठीक है, क्लियर है। तो मैं अगेन रिपीट करूंगा इस पॉइंट में, इस पॉइंट में क्या लिखा है कि सोसाइटी जो है that's a consist of culture, okay. अब इसका मीनिंग क्या है कि कोई भी सोसाइटी हो, हर एक सोसाइटी के अपने पर्टिकुलर बिलीफ्स होते हैं, ठीक है, कुछ सिंबल्स होते हैं, वैल्यूज होती है, नॉर्म्स होते हैं जिसे प्रैक्टिस किया जाता है और साथ-साथ में उसको शेयर भी किया जाता है अपने छोटे, आ, कैंडिडेट्स के बीच में, छोटे लोग बच्चों के बीच में, ठीक है, सो that कि वो उसको याद कर सके और अपनी लाइफ को एक डायरेक्शन, एक अच्छा इंसान बना सके। क्लियर है? ठीक है, चलिए अगला जो, आ, पॉइंट है characteristics का, that is कि सोसाइटी जो है वो इन्वॉल्व होती है mutual interaction and awareness. Mutual होता है आपसी, ठीक है, ठीक है, आपसी मतलब म्यूचुअल इंटरेक्शन एंड अवेयरनेस के। अब इसका मीनिंग क्या है कि जितने भी मेंबर्स हैं सोसाइटी के वो कम्युनिकेट करते हैं, इंटरेक्शन करते हैं एक दूसरे के साथ, ठीक है, मतलब एक दूसरे के साथ वो बातचीत करते हैं, इंटरेक्शन करते हैं, and they are aware of their similarities and, uh, differences, और वो सारे के सारे अवेयर हैं इस चीज़ को लेके, जागरूक हैं किस चीज़ को लेके, उनकी, uh, सिमिलैरिटी, सिमिलैरिटी क्या होती है एक जैसी, मतलब सेम, ओके, डिफरेंसेस जो होते हैं that is क्या क्या डिफरेंसेस हो उसमें, as well as rights and obligations, ठीक है, इनके बारे में उनको पता होता है। क्लियर है?
डन, हमारे characteristics खत्म। अब डायरेक्ट आपको एक मार्क्स जो है वो characteristics से पूछा जाएगा एग्जाम में। अब क्वेश्चन कैसा आता है? क्वेश्चन आता है कि which of the following, question कैसे आएगा इसमें से, which of the following is not the feature या characteristics ऑफ सोसाइटी, ठीक है। तो आप लोगों को वन टू थ्री फोर इस तरह से आप लोगों को ऑप्शन दिए होंगे, इसमें से आ, मतलब तीन ऑप्शन सही होंगे, एक ऑप्शन जो है वो नहीं होगा। तो आपको उस जो नहीं ऑप्शन है उसको टिक करना है। याद रखना, इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, माइंड ब्लोइंग, ठीक है, दिमाग की बत्ती जलाने वाले। चलिए अब characteristics हो गया, अब हम बात करते हैं टाइप्स या कैटेगरी ऑफ सोसाइटी के बारे में, ठीक है। मजा आने वाला है, ध्यान से सुनना, ठीक है। थोड़ा सा टेक्निकल रहेगा लेकिन आपको समझ आ जाएगा, मैं बता दूंगा। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, टाइप्स और कैटेगरी में कोई डिफरेंस नहीं होता, पहली चीज। तो इसको अलग-अलग मत समझना, एक ही बात है, ठीक है, कि अलग-अलग टाइप में डिवाइड कर दो या अलग-अलग कैटेगरी में डाल दो, बात एक ही है। कुछ लोगों को कंफ्यूजन होती है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ ये दोनों का एक ही मीनिंग है, ओके। चलिए अब हम बात करते हैं कि सोशियोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है, कौन सी सोशियोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग अगर बात करें तो सोसाइटी जो है वो दो पार्ट्स में डिवाइड है, ठीक है, फर्स्ट एंड सेकंड। सबसे पहले देखो, आपको मैंने एक चीज पढ़ाई कि सोसाइटी जो है वो क्या है, वो डायनामिक इन नेचर है। डायनामिक, डायनामिक नेचर है मतलब वक्त के साथ वो बदलती जाती है अपने इंटरनल और एक्सटर्नल फैक्टर्स की वजह से। मैंने समझाया आपको, और यही वो रीजन है कि जिसकी वजह से सोसाइटी में चेंजेस आई हैं। जब से सोसाइटी बनी है तब से लेकर आज तक एक, एक टाइम था बंदा नंगा घूमता था, सीधी सी बात है, अर्ली मैन, कच्चा मांस खाता था, ठीक है। आज दुनिया में अगर आप देखो तो मतलब किस लेवल की एडवांसमेंट आई है टेक्नोलॉजी में या अदर चीजों में या लोगों में, लोगों के रहन सहन में, खान पीन में, आप सभी लोग देख रहे हैं, ठीक है। इसी को बोलते हैं एवोल्यूशन ऑफ सोसाइटी। और उसी चीज को मैं अभी डिस्कस करने वाला हूं कि किन किन मतलब कौन कौन सी टाइप्स रही हैं, ओके, कौन कौन सी टाइप्स रही हैं और कौन कौन सी टाइप्स हैं बेसिकली सोसाइटी में, ओके। तो चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे, मैंने आपको क्या बोला कि सोशियोलॉजी में, अकॉर्डिंग टू सोशियोलॉजी सोसाइटी को दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। पहला है on the basis of, on the basis of economic and technology development, on the basis of economic, economic and technology development, ठीक है, और दूसरा जो है that is based on, based on major source of economic organisation, ठीक है, इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। देखो अब मैं इसको एक्सप्लेन करता हूं। देखो ये जो फर्स्ट वाला है ना, यहां हम लोग बात कर रहे हैं पूरे वर्ल्ड की, यहां हम बात करेंगे किसकी, वर्ल्ड की, पूरे वर्ल्ड को लेके हम बात करेंगे, ठीक है। यहां हम बात करेंगे as a evolution of human, human evolution हम लिख सकते हैं, ह्यूमन एवोल्यूशन। देखो वर्ल्ड जो है वो बेसिकली नो डाउट ह्यूमन से ही बना है, नो डाउट ह्यूमन से ही बना है, लेकिन हम एज अ होल अगर वर्ल्ड की बात करें तो वर्ल्ड क्या है, वर्ल्ड भी तो एक सोसाइटी ही तो है, ठीक है। सोसाइटी में क्या होता है, ग्रुप ऑफ पीपल होते हैं जिनकी जो एक कॉमन कुछ रिलेशनशिप को फॉलो करते हैं, कुछ पैटर्न को फॉलो करते हैं, है ना। तो वर्ल्ड में जितनी भी कंट्रीज हैं उन सभी कंट्रीज के आपस में कंट्रीज में रिलेशनशिप है या नहीं है, ऑब्वियसली है, ठीक है। अब वो सारी कंट्रीज के जो भी हेड है वो इंसान है कि नहीं है, ऑब्वियसली हेड है, इसीलिए हम लोग उसको एज अ सोसाइटी कंसीडर करेंगे, ओके, हम लोग उसको सोसाइटी कंसीडर करेंगे। और वही मैं चीज़ आपको समझाने वाला हूँ कि जो सोशियोलॉजी में हम फर्स्ट चीज़ जो पढ़ने वाले हैं, मतलब सोशियोलॉजी में सोसाइटी को दो तरह से कैटेगराइज किया गया है, एक on the basis of economic and technology development और दूसरा on the basis of source of economic organisation. मतलब हमारे ऑर्गेनाइजेशन, हमारे सॉरी इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन मतलब हमारे, देखो इंसान को जिंदा रहने के लिए एक चीज़ की तो जरूरत रहती है हमेशा, वो क्या, खाने के लिए। अब खाने के लिए कमाने, कमाना पड़ता है, ठीक है। अब अर्ली मैन से लेकर जिस तरह से चीज़ें बढ़ती चली गई, काम चलता गया, वो मैं सारी चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इस वाले पोर्शन की कि जो फर्स्ट कैटेगरी है जिसमें, अ, बेस्ड है इकोनॉमिक एंड टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट में, इसके अंदर जो है वो तीन, मतलब यहाँ वर्ल्ड की बात कर रहे हैं, वर्ल्ड की कंट्रीज की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली जो यहाँ पे तीन पार्ट्स में अगेन डिवाइडेड है। पहले जो है फर्स्ट वर्ल्ड, ठीक है, फिर आता सेकंड वर्ल्ड और फिर आता थर्ड वर्ल्ड। आपने नाम सुना होगा थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज, सुना है ना नाम, पॉलिटी सोशियोलॉजी वाले ने पढ़ा होगा। अब फर्स्ट वर्ल्ड में क्या होता है कि लोग इकोनॉमिकली और टेक्नोलॉजी वाइज बहुत हार्ड होते हैं, मतलब बहुत फाड़ू होते हैं, बहुत ज़्यादा एडवांस होते हैं। सेकंड वाले जो होते हैं ये थोड़ा सा फर्स्ट वाले से कम होते हैं, और ये जो थर्ड वाले हैं ये बिल्कुल डेवलपिंग स्टेज में होते हैं, मतलब इनका उत-, उस, ये डेवलप नहीं होते, ये डेवलप कर रहे होते हैं उस फील्ड में, ओके, ये याद रखना। अब नेक्स्ट जो है ये वाला जो पोर्शन है आप लोगों का, ये जो सेकंड वाला जो टाइप है सोसाइटी की, that is based on economic sources. इसके अंदर सुनिए कौन-कौन सी, आ, जो कैटेगरीज वो आती हैं। देखो सबसे पहले इसमें जो कैटेगरी आती है वो आती है आपकी हंटर कैटेगरी, मतलब इंसान ने सबसे पहले शिकार करके खाना शुरू करा। शिकार के बाद जो था वो पास्चर वाला सिस्टम आया, मतलब इंसान ने जानवरों को जानवरों को पालना, ठीक है, वो स्टार्ट करा। मतलब जानवर के जानवर को पाल के जानवर के थ्रू आगे पीछे जाना, या मतलब जितना भी पोर्शन था एनिमल रेयरिंग के ऊपर उनका डिपेंड हो गया, एनिमल पास्चर के ऊपर। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, धीरे धीरे ये हॉर्टिकल्चर पे बात आई, ठीक है, फिर धीरे धीरे एग्रीकल्चर पे बात आई। तो इसी तरह से सोसाइटी जो है वो एवोल्यूट होती चलेगी, चेंज होती चलेगी, ठीक है। अब ये था एक कंसेप्ट जो मुझे आपको क्लियर करना था कि सोसाइटी जो है वो दो पार्ट्स में डिवाइड करा हुआ है हमने, ठीक है। सोसाइटी को पहला हम एज अ वर्ल्ड अगर हम लेंगे तो first world, second world, third world ऐसे बोला जाता है। फर्स्ट वर्ल्ड जो होता है, और ये जो पोर्शन है ये किस चीज़ के ऊपर डिपेंड है, based on economic and technology development, based on economic and technology development. इसमें मैं एज अ कंट्री की बात करी, ठीक है, जिसमें first first world, second world या थर्ड वर्ल्ड आता है। जिसमें मैंने आपको बोला कि फर्स्ट वर्ल्ड में वो लोग होते हैं जो टेक्नोलॉजी और इकोनॉमिकली बहुत हाईली साउंड होते हैं। सेकंड वाले फर्स्ट वाले से थोड़ा कम होते हैं, और थर्ड वाले जो होते हैं ये डेवलप्ड नहीं होते, ये डेवलपिंग होते हैं, ओके। तो वहीं पे मैंने दूसरा आपको बताया ह्यूमन के एवोल्यूशन को लेके कि ये किस चीज़ पे बेस करता है, source of economic economic organisation के ऊपर, जिसमें इंसान पहले हंटिंग पे डिपेंड था, फिर पास्चर पे आया एनिमल के, फिर हॉर्टिकल्चर, फिर एग्रीकल्चर, और अब आपको पता ही है। तो ये सारी के सारी चीज़ें अब मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा अगेन। चलो, ये मैंने आपको कंसेप्ट क्लियर करना था ताकि आपको पता लग जाए कि मैं क्या बता रहा हूँ। अब इसी चीज़ को सेम एज इट इज हम यहाँ बात करेंगे। यहाँ लिखा हुआ है कि types of categories and societies. तो यहाँ पे क्या है कि वही बोला है कि सोशियोलॉजिस्ट ने सोसाइटी को वेरियस कैटेगरी में डिपेंड मतलब डिवाइड करा है ऑन सर्टेन कैटेगरी, ठीक है। अब वो सर्टेन कैटेगरी कौन सी है, पहली सर्टेन कैटेगरी है on the level of economic and technology development जो अटेन करी गई है कंट्रीज के, ठीक है। इसीलिए मैंने बोला कि जो मैं पहली बात कर रहा हूँ वो मैं कंट्रीज की बात कर रहा हूँ, ओके। तो इसमें कौन कौन सी आती है, इसमें आती है फर्स्ट वर्ल्ड आता है पहला, जो हाईली इंडस्ट्रियल एडवांस और इकोनॉमिकली रिच लोग हैं। सेकेंड वर्ल्ड जो है इसमें इंडस्ट्रियल एडवांस आते हैं, बट ये फर्स्ट के मुकाबले थोड़ा कम होते हैं। और थर्ड वर्ल्ड जो होते हैं ये लीस्ट डेवलप होते हैं और in the process of developing होते हैं, मतलब ये डेवलपिंग कंट्रीज में आते हैं, ये उतने ये डेवलप नहीं है, ये अभी डेवलपमेंट की तरफ चल रहे हैं, ओके। तो वहीं पे मैंने आपको दूसरी चीज बताई, इन्होंने लिखा है another important creation for classifying society that is on the basis of major source of economic organisation, जिसे कौन कौन से टाइप में क्लासीफाई करा है, सुनिए। दैट इज सबसे पहले अगर हम बात करें इंडस्ट्रीज के पहले की, मतलब प्री इंडस्ट्री या मॉडर्न सोसाइटी से पहले की, तब क्या क्या था, हंटिंग एंड गैदरिंग सोसाइटी। मतलब उस टाइम पे क्या था, ये एक सिंपलेस्ट टाइप थी सोसाइटी की। यहाँ पर रहने के लिए उस टाइम पे लोग क्या करते थे, इनका जो इकोनॉमिक जो सोर्स था, इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन किसके ऊपर बेस्ड थी, हंटिंग एंड गैदरिंग के ऊपर बेस्ड थी। मतलब लोग पूरा फुली हंटिंग, शिकार और जो भी वो मतलब वहाँ से लाते थे उसी के सर्वाइवल पे डिपेंड था। नेक्स्ट जो बात करें वो आया इनका पास्टरल एंड हॉर्टिकल्चर सोसाइटी। मतलब जो भी इसमें क्या था कि सोसाइटी जो थी उनकी जिंदगी जो थी वो एनिमल के, एनिमल को मतलब ऐसा होता ना चारना, ठीक है, आपको पता हो गया होगा कि बकरियाँ चारना या मतलब गाय वगैरह जिन्होंने रखी होती है, तो मतलब ये कैटल हो गया, एनिमल शिप, गोट्स, इन्हीं के ऊपर इनकी ज़िंदगी डिपेंड करती थी। और नेक्स्ट जो है वो है फिर उसके बाद आया हॉर्टिकल्चर सोसाइटी, और इसमें लोगों की जो इकॉनमी थी वो कल्टीवेशन पे आना शुरू हो गई, ठीक है, वाई सिम मतलब सिंपल टूल्स को यूज़ करके, जैसे कुल्हाड़ी हो गया या मतलब वो जो आ, खुद ये हल वगैरह जो जोतते थे उस टाइम पे, इसकी वजह ये इन सब चीज़ों को यूज़ करके। फिर उसके बाद आया एग्रीकल्चर सोसाइटी। तो इसमें क्या हुआ कि जो सोसाइटी जो थी वो आज भी अगर हम बात करें तो इंडिया में 70-80% लोग स्टिल एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंड है। ओके, क्लियर है? तो इस तरह से सोसाइटी का जो था एवोल्यूशन होता चला गया। यहाँ तक कोई डाउट? अगर कोई डाउट होगा तो आप मुझे पूछ लेना, मैं क्लियर कर दूंगा, ठीक है। वो बात हम कर रहे थे प्री इंडस्ट्रीज की, प्री मॉडर्नाइजेशन की। आज हम अगर बात करें, आज है भाई इंडस्ट्रियल माहौल, ठीक है, मॉडर्न, मॉडर्न सोसाइटी। तो इसकी अगर हम बात करें, यहाँ लिखा है कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जो था वो ग्रेट ब्रिटेन में बिगेन हुआ ड्यूरिंग द एटीथ सेंचुरी, जिसमें उन्होंने इंडस्ट्रियल सोसाइटी को सोसाइटी जो थी वो स्टार्ट हुई। इमरजेंस का मतलब होता है, इमर्ज का मतलब होता है स्टार्ट होना, ठीक है। और इंडस्ट्रियल सोसाइटी जो थी वो उसमें क्या था, बेसिकली गुड्स को प्रोड्यूस किया जाता था मशीनों के द्वारा, और जो मशीनें चलती थी वो फ्यूल के थ्रू चलती थी, instead of animal and human energy, ठीक है। फिर उसके बाद अब हम बात कर रहे हैं पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी की, मतलब आने वाली सोसाइटी की, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, सोशियोलॉजिस्ट ने कहा है कि फिफ्थ इमर्जिंग जो टाइप होगी सोसाइटी की उसको पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी बोला जाएगा। और इस ये एक ऐसी सोसाइटी होगी जो किसके ऊपर बेस्ड है, जो इंफॉर्मेशन, सर्विस और हाई टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड होगी, ना कि रॉ मटेरियल या मैन्युफैक्चर के ऊपर, ठीक है। The highly industrialised which have now entered the post-industrial level, in, including the USA, Canada, Japan and Western Europe. Okay, clear है? Alright, यहाँ तक समझ आया या मैं आपको फिर से अगेन समझाऊं? चलिए मैं आपको फिर से अगेन एक बार रिपीट कर देता हूँ, ओके, सो that कि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। चलिए देखो, यहाँ मैं आप लोगों के साथ ये ले लेता हूँ पॉइंट, ठीक है। देखो मैंने आपको, मैंने आपको बताया कि सोसाइटी, अगर हम सोशियोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो सबसे पहले हमने बात करी कि एज अ वर्ल्ड, वर्ल्ड भी हमारी सोसाइटी है, तो उसमें किस तरह की चेंजेस आई, उस चेंजेस की वजह से उनको किस तरह से डिवाइड किया गया। तो वर्ल्ड में इकोनॉमिक एंड टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट की वजह से कैटेगरी, तीन कैटेगरी में वर्ल्ड को डिवाइड किया गया, first world, second world and third world. ये क्लियर हो गया। नेक्स्ट जो मैंने बात करी that is source of, source of major economic development, ठीक है, मेजर इकोनॉमिक डेवलपमेंट। इस बेसिस पे सोसाइटी जो है वो सबसे पहले आ, मतलब कैसे कैसे होता गया, पहले वो हंटिंग पे थी, ठीक है, शिकार वगैरह करके अपने सर्वाइवल करती थी। फिर वो किस पे आई, आ, फिर वो, फिर वो आई पास्चर ऑफ एनिमल, ठीक है, मतलब बकरियां या शिप्स वगैरह या गौ वगैरह को चरवाना। फिर उनका स्टार्ट हुआ हॉर्टिकल्चर, मतलब इन्होंने उगाना वगैरह शुरू करा। फिर उसके बाद आया एग्रीकल्चर, जो आज भी बहुत सारी जगहों में प्रोमिनेंट है। फिर उसके बाद आया इंडस्ट्रीज वाला सीन, ठीक है, ठीक है, फिर क्या आया इंडस्ट्रीज वाला सीन। अब जो सीन चल रहा है वो इंडस्ट्रीज वाला ही चल रहा है। अब नेक्स्ट जो आएगा that will be post industries, जो किस पर डिपेंड करेगा, जो आपके फुली टेक्नोलॉजी इंफॉर्मेशन के ऊपर बेस करेगा। ओके, तो ये वो चीज़ें थी जो मैंने आपको एक्सप्लेन करी Types of Society में। Types of Society कौन कौन सी है, क्या क्या है। अगर आपको फिर कोई डाउट रहा तो आप मुझे पूछ लेना। और अगेन मैं बोलूँगा कि आपको आज का लेक्चर कैसा लगा प्लीज़ मुझे मैसेज करके ज़रूर बताना, क्योंकि कहीं ना कहीं ये मुझे हेल्प करेगा आ, ये जानने में कि किस तरह से आप लोगों को और बेहतर तरीके से मैं बता सकता हूँ। अगर मैं आपका फीडबैक नहीं लूँगा तो कहीं ना कहीं दिक्कत होगी। तो आपको आज का लेक्चर कैसा लगा आप मुझे फिर अगेन मेरे व्हाट्सअप नंबर 7006332724 पे मैसेज करके बता देना। I will clear you everything. Alright, बाकी thank you so much, take care, bye bye.